Oh my God.
The Kashmir file की सुपर कामयाबी के बाद एक नए तरह की जॉनर पैदा हो चुकी है सिनेमा की, जहां पर कंट्रोवर्शियल एंगल को रिलीजन की छांव में कैश किया जाता है। अब ये प्रोपेगेंडा है या रियल स्टोरी, ये तो डॉक्यूमेंट्रीज में तय होता था पहले सरकारी आंकड़ों में, लेकिन आजकल ड्रामेटिक फॉर्म में फिल्में बनाई जा रही हैं जो कि पब्लिक हाथों हाथ ले भी रही है। एक तरह से केरला स्टोरी के बाद तो पूरा मामला नए सिरे से गर्म हो चुका है। आपको जानकर ताज्जुब होगा, जो मूवी करीब पंद्रह करोड़ के बजट में बनी थी केरला स्टोरी, वो तीन सौ करोड़ के कलेक्शन को टच कर रही है, यानी कई सौ गुना फायदे का सौदा साबित हुई केरला स्टोरी। और इसी ने ऐसी फिल्मों को जन्म दिया है जो कम बजट की होती हैं, रिलीजियस कंट्रोवर्सी की बात करती हैं और पब्लिक के हेट को, पब्लिक के गुस्से को कैश करती हैं। बहरहाल सुदीप्तो सेन की केरला स्टोरी के बाद तीन फिल्में और ऐसी आ रही हैं जहां पर धर्म की बात की गई है, एक तरफा धर्म का एंगल है, कई लोग प्रोपेगेंडा बताते हैं, कई लोग आई ओपनर, लेकिन ये तीनों फिल्में कुछ इसी मिजाज की हैं जो कंट्रोवर्सी पैदा करेंगी, देश में दंगे भी करा सकती हैं और एक खास धर्म को अच्छा और एक खास धर्म को बुरा दिखाएंगी। तो आइए जानते हैं वो तीन फिल्में कौन सी हैं जो केरला स्टोरी kashmir files की लेगेसी को पूरा करेंगी और हंगामेदार कामयाबी को कैश करेंगी। नंबर एक पर आती है बहत्तर हूरें, जिसका टीजर अभी हाल में रिलीज हुआ है और बहुत कंट्रोवर्सी से घिर चुका है, because इसके टीजर में कई फैक्ट गलत बताए गए हैं, फिर चाहे वो नाइन इलेवन की घटना हो या फिर मुंबई टेररिस्ट अटैक की। बहरहाल संजय पूरन सिंह ने इस मूवी को बहुत पहले बनाया था, लेकिन सही टाइमिंग देखकर इसका टीजर रिलीज किया आनन फानन में। यह मूवी बताती है कि आतंकवाद के घातक रास्ते पर चलने के लिए युवाओं को कैसे बरगलाया जाता है, उनका ब्रेन वॉश किया जाता है। मूवी में पवन मल्होत्रा हैं, आमिर बशीर हैं जो कि लीड रोल करने वाले हैं। इसका टीजर आने के बाद से पूरा मामला विवादों पे आ चुका है। इस्लाम, आतंकवाद, बहत्तर हूरें, जन्नत, इन सबको मूवी में भुनाया जाएगा और नए आतंकवादियों को किस तरह से बहत्तर हूरों का लालच देकर उनसे गलत काम करवाया जाता है, इसकी बात की जाएगी। नंबर टू पर आती है ajmer ninety two, जो कि बहुत कंट्रोवर्शियल हो रही है because Ajmer के जो भी लोग हैं वो इस मूवी को बैन करने की डिमांड कर रहे हैं। ये मूवी नाइनटीन नाइंटी टू के अजमेर रेप केस पर बेस्ड है, जो कि बहुत ही कंट्रोवर्शियल केस था। कई इस्लामी संगठनों ने आरोप लगाते हुए मूवी को बैन करने की मांग की है कि ये समाज में दरार पैदा करेगी और उनका मानना है कि ये फिल्म दरगाह अजमेर शरीफ को बदनाम करने के उद्देश्य से बनाई गई है। यानी केरला स्टोरी की तर्ज पर ajmer ninety two पर भी विवाद का साया गहरा होता नजर आ रहा है। बहत्तर hoorain और ajmer ninety two के बाद नंबर तीन पर आती है the diary of West Bengal. ये मूवी भी कंट्रोवर्सी को लेकर घिरी है। खासतौर से इसका पोस्टर देखेंगे तब आप समझ जाएंगे वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी को काफी हद तक फिक्शनलाइज किया गया है। वैसे भी केरला स्टोरी को लेकर पश्चिम बंगाल में पहला विवाद हुआ था, मूवी को बैन कर दिया गया था, बाद में मामला थोड़ा सा गोलमोल हो गया। दरअसल अब पश्चिम बंगाल पुलिस के निशाने पर मूवी आ चुकी है the diary of West Bengal, जिसके निर्देशक है सनोज मिश्रा, और कहा जा रहा है कि मूवी में राज्य को बदनाम करने का आरोप लगाया गया है और इसलिए मूवी के खिलाफ नोटिस जारी किया गया है। बहरहाल मूवी बहत्तर hoorain हो, ajmer ninety two हो या the diary of West Bengal, इन सब में कॉमन थ्रेड है, पॉलिटिकल रिलीजियस कंट्रोवर्सी है।
एक खास धर्म के हेट को कैश किया गया है और पब्लिक में एक उन्माद पैदा करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि कई बार मूवी डाटा के मामले में आई ओपनर होती हैं और एक पहलू जो बहुत सालों से छुपा कर रखा गया उसको ओपन करती हैं, लेकिन कई बार ये आपसी हार्मोनी को बिगाड़ती हैं और दंगे की जमीन पैदा करती हैं। उम्मीद करते हैं ये सारी फिल्में एंटरटेनिंग होंगी और पब्लिक को विदाउट बायस एंटरटेनमेंट दिखाएंगी, ना कि भेदभाव का प्रोपेगेंडा सिनेमा।